नमस्कार, मैं प्राध्यापक मुबीन शेख, आप सबका तह दिल से स्वागत करता हूँ, वैसे तो मैं विज्ञान विशय में जीव शास्त्र पढ़ाता हूँ, लेकिन एक विडियो क्रियेटर होने के नाते, मैं हर किसी विशय में रुची रखता हूँ, खास करके इतिहास, क्योंकि इतिहास मुझे होसला रखने की, हमेशा उर्जितावस्था में रहने की, और अपने काम और जीवन को लेकर सकारात्मक रहने की सीख देता है, और साथ ही यह विशय मुझे कठीन समय में हमेशा मोटिवेट करता है, ऐसी ही एक कुछ अंसुनी, कुछ सुनी, स्री जोडियों की, जिन्होंने अपने समय में दुनिया की सोच और जीवन के दर्शन को बदल दिया, उनके कारियों ने न केवल समाज की दिशा को बदला, बलकि इतिहास में ऐसी छाप छोड़ी कि वे दुनिया को हिला देने वाले माने गए, आईए जानते हैं इन जोडि आतेन ने एक नई धार्मिक क्रांती की शुरुआत की थी, जिसमें केवल एक ही देवता, एटन, सूर्य की पूजा को प्रधानता दी गई, यह मिसर की संस्कृती में एक बड़ा बदलाव था, उनकी बेटी अंखेस नामुन, जिन्होंने बाद में प्रसिद्ध बाल राज तूतन खामुन से विवाह किया, एक ऐसे समय में रानी बनी, जब मिसर के धार्मिक और राजनीतिक हालात बहुत ही अस्थिर थे, अपने पिता के बाद उन्होंने बहुदेववात की वापसी में योगदान दिया, उनके काल ने मिसर की धार्मिक प्रथाओं को गहराई से प्रभावित किया और आज भी यह इतिहासकारों के लिए एक शोद का विशय है। लेकिन सिख सामराज्य के भविश्य के लिए उनकी भूमिका महत्वपूर्ण थी। उन्होंने शान्ती और सांस्कृतिक एक्ता को बढ़ावा दिया और अपने पिता के सामराज्य की विरासत को आगे बढ़ाने में अहम भूमिका निभाई। इसके बाद तीसरी जोड़ी है जिसे शायद आपने कभी सुना या पड़ा भी होंगा। जवाहरलाल नहरू और इंदिरा गांधी भारत के पहले प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू ने भारतिय स्वतंत्रता और विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनकी बेटी इंदिरा गांधी बाद में भारत की सबसे प्रभावशाली प्रधान मंत्री बनी। उनके कारेकाल के दौरान उन्होंने ग्रीन रिवोल्यूशन, आपातकाल और कई अन्य कठिन निर्णे लिये। इन दोनोंने आधुनिक भारत की राजनीति को एक मजबूत आधार दिया और वैश्विक राजनीति पर गहरा प्रभाव छोड़ा। इन पिता-पुत्री की जोडियों ने न केवल अपने देश और समाज को एक नई दिशा दी, बलकि दुनिया के इतिहास में एक अमिट छाप छोड़ी। उनकी कहानियां हमें सिखाती हैं कि किस प्रकार द्रड संकल्प, साहस और निष्ठा के साथ हम अपने समय को आकार दे सकते हैं। चलिए, हम भी ऐसे ही कई इतिहास के अलग-अलग महान व्यक्तित्व से प्रेरणा लेकर अपने कारे क्षेत्र में खास करके, शिक्षा के क्षेत्र में अपना बहुमुल्य योगदान दे। चलिए, मिलते हैं अपने अगली वीडियो में जहां हम एक मराथी डॉकुमेंटरी और लेसन वीडियो देखेंगे। तब तक के लिए गूड बाई, टेक केर, धन्यवाद।